मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हमारा चैप्टर का नाम है MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANTS और हमने देख लिया है पार्ट्स ऑफ फ्लावर में दो पार्ट देख चुके हैं। पहला है हमारा कैलिक्स, दूसरा है हमारा कोरोला और आज हम देखने वाले हैं तीसरा पार्ट फ्लावर का, जिसका नाम है एंड्रोशियम, जिसको हम क्या कहते हैं, पुमंग कहते हैं। ठीक है, पुमंग कहते हैं। और ये पुमंग बना किससे है? बना किससे है? पुंकेश्वर से बना है। क्या एक पुंकेश्वर से बना है? नहीं, ढेर सारे पुंकेश्वरों से बना है मिलकर। ठीक है, या स्टेमिन से, ढेर सारे स्टेमिन से मिलकर बना है। और एंड्रोशियम क्या है? जैसे हमने ज-, अगर, अगर मैं अब आपसे पूछूं कि कैलिक्स क्या है, तो आप तो बता दोगे कि roll of sepals is equal to calyx, मतलब वो रोल थैलेमस पे, थैलेमस पे वो रोल जिस पे, जिस पे क्या हो, स्टेमिन ग्रोथ हो, स्टेमिन जो है वो ग्रो करेगा, उस रोल को हम क्या कहेंगे, एंड्रोशियम कहेंगे, है ना, एंड्रोशियम कहेंगे। और ये एंड्रोशियम क्या है? ये है नर जनन अंग है, मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट है। ठीक, ये कमल का फूल नहीं है, ये ध्यान से देखिएगा, ये हमारा क्या है, स्टेमिन है। स्टेमिन में क्या क्या होता है? एंथर होता है, स्टॉक, स्टॉक होता है, फिलामेंट होता है, है ना, एंथर एंड फिलामेंट। ठीक है, इसके बारे में भी अभी हम पढ़ने वाले हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। हाँ, इतना समझ में आया क्या? क्या कि एंड्रोशियम क्या है? रोल ऑफ स्टेमिन है, जिसको हम एंड्रोशियम कह रहे हैं कि थैलेमस पे उस रोल पे जहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट ग्रो करेगा, हम उसको एंड्रोशियम कहेंगे। किससे बना है मिलकर? तो ये जो है वो स्टेमिन से मिलकर बना है, कंपोज्ड हुआ है, या पुंकेश्वर से मिलकर बना है। दोनों हिंदी इंग्लिश मिक्स है। ठीक, अब क्या है एंड्रोशियम? मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट है, ये भी ध्यान लिए। अब आगे हम पढ़ने वाले हैं एंड, अ, स्टेमिन का स्ट्रक्चर। देखो अब हम क्या कर रहे हैं, स्टेमिन का स्ट्रक्चर देख रहे हैं। तो stamen is, uh, is stamen consist of anther and filament, है ना। स्टेमिन में क्या क्या होता है? एंथर और फिलामेंट होता है। एंथर को हम क्या कहते हैं? पराग कोश कहते हैं। फिलामेंट को क्या कहते हैं? तंतु कहते हैं, है ना। और ये कैसा स्ट्रक्चर बताओ, एंथर का, पराग कोश का कैसा स्ट्रक्चर है? ये बाइलोब्ड है, है ना। द्विपालक, अ, दो कोष्टक होते हैं इसमें, ठीक है। प्रत्येक पाली में दो कोष्टक होते हैं। देखो ये जो है वो, ये क्या है, बाइलोब्ड है, है ना। ये है एक, तो प्रत्येक बाइलोब्ड हो गया। ये बाइलोब्ड होने के बाद क्या है, प्रत्येक प्र-, पराग कोश प्राय द्विपालक होता है और प्रत्येक पाली में दो कोष्टक या पराग कोश होते हैं। पराग कोश में परागण होते हैं, यहाँ पे पराग कोश है, ठीक, दो है ना। और इसके अंदर क्या होंगे, पॉलेंस होंगे। क्या होंगे, पॉलन ग्रेन्स होंगे, या हिंदी में क्या कहेंगे, पराग को, अ, क्या कहेंगे बताओ, परागगण कहेंगे, परागकण कहेंगे, है ना, परागकण कहेंगे। तो ये जो है ये क्या है, पॉलन ग्रेन्स है।
पॉलन ग्रेन्स हैं और जो है इसी को हम पराग कण कहेंगे, ठीक। चलो, एक कुछ कुछ स्टेमिन ऐसे भी होते हैं जिसमें क्या है, पॉलन ग्रेन्स एब्सेंट होते हैं। वैसे वाले स्टेमिन को क्या कहेंगे? वैसे वाले स्टेमिन को हम स्टेराइल स्टेमिन कहेंगे, ठीक है। वैसे वाले स्टेमिन को हम स्टेराइल स्टेमिन कहेंगे। कैसे? जिसमें पॉलन ग्रेन्स जो है वो क्या है, एब्सेंट हैं, पॉलन ग्रेन्स एब्सेंट हैं, उन लोगों को हम क्या कहेंगे? वैसे स्टेमिन को हम स्टेराइल स्टेमिन कहेंगे। हिंदी में क्या कहेंगे? स्टेराइल को बंध पुंकेसर, जनन करने में असमर्थ होते हैं, ठीक है। ये क्या है, जनन नहीं कर सकते, असमर्थ हैं ये स्टेराइल। क्यों? क्योंकि इसमें पॉलन ग्रेन्स है ही नहीं, पॉलन ग्रेन्स ही तो जनन करवाएंगे इसमें अंदर में। तो ये जो है वो क्या है, बंद पुंकेसर, ठीक। अब इसमें क्या होते हैं, ये बाइलोब्ड होता है और हर च-, हर इसमें, हर एक इसमें क्या होते हैं, दो चैम्बर्स होते हैं। देखो इसमें एक दो चैम्बर है ना, इसमें देखो एक दो चैम्बर है, ठीक। और इसमें क्या होंगे, परागकण होंगे, पॉलन ग्रेन्स होंगे। हमने क्या देखा है, देखो अब हमने पहले देखा था ना कैलिक्स में भी गैमोसेपलस, गैमोपेटलस, फ्री, पॉलीपेटलस ऐसा करके देखा था। वैसे ही स्टेमिन में क्या हो रहा है, स्टेमिन भी कभी फ्यूज होगा कभी फ्री होगा, ठीक है। तो फ्री होगा तो हम उसको क्या कहेंगे, पॉलीएंड्रस, एंड्रस एंड्रोशियम से आया है, ठीक है। पॉलीएंड्रस, पॉली मतलब फ्री, फ्री स्टेमिन है ना। अब जो है, अभी क्या है, यहाँ पे स्टेमिन अगर फ्यूज होगा, मान लो जितना भी है फ्री, फ्री अगर स्टेमिन फ्री है, पॉलीएंड्रस है, तो उसके बारे में कुछ उतना नहीं पढ़ना है जितना अगर वो फ्यूज होगा तो। फ्यूज भी हो रहा है तो बिटवीन रोल्स, बिटवीन रोल्स इसलिए कि पेटल्स के रोल पे, मतलब एक पेटल्स के, पेटल्स के साथ पे और स्टेमिन का अगर पेटल्स और स्टेमिन का अगर फ्यूजन होगा, अगर फ्यूजन होगा तो हम उसको क्या कहेंगे, बिटवीन रोल। क्यों? क्योंकि बिटवीन मतलब अलग-अलग है ना, तो उसमें अगर बिटवीन रोल में फ्यूज हो रहा है स्टेमिन तो या तो वो क्या होगा, ईपीपेटलस होगा या तो वो ईपीफाइलस होगा, ठीक। अब मैं बता रही हूँ कि ईपीपेटलस मतलब क्या होता है। अगर वो पेटल्स और स्टेमिन अगर फ्यूज हो रहे हैं, हो रहे हैं ना फ्यूज, तो इस चीज को क्या कहेंगे, इस चीज को हम, इस चीज को हम ईपीपेटलस कहेंगे। और ईपीफाइलस किसे कहेंगे? ईपीफाइलस जो है वो अगर स्टेमिन पेरियंथ से जुड़ रहा है, किससे जुड़ रहा है, पेरियंथ से, है ना, पेरियंथ मैंने बताया था। तो अगर वो पेरियंथ से जुड़ रहा है तब हम उसे क्या करें, कहेंगे, कैसे फ्यूज हो रहा है तो हम उसे ईपीफाइलस कहेंगे। ईपीफाइलस के एग्जाम्पल क्या है, लिलिएसी फैमिली, ठीक है।
लिलियसी फैमिली में जितने भी लोग आएंगे वो सारे कैसे होंगे, इपीफाइलस होंगे, ठीक है। उनका मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट कैसा होगा, इपीफाइलस, इपीफाइलस होगा, ठीक। और जो है इपीपेटलस के कौन होंगे, इपीपेटलस का एग्जाम्पल है सोलेनेसी फैमिली। सोलेनेसी फैमिली के सारे मेंबर्स जो हैं वो इपीपेटलस प्रॉपर्टी शो करेंगे, मतलब स्टेमिन फ्यूज होगा, बिटवीन रोल होगा, पेटल और स्टेमिन का फ्यूजन होगा उनमें, ठीक। Within whorl, stem within whorl, whorl अगर सेम रोल में ही जब वो फ्यूज कर रहे हैं, मतलब stamen fuse with stamen varying degree, अलग अलग प्रकार से वो फ्यूज कर सकते हैं। कैसे कैसे कर सकते हैं, या तो एंथर और एंथर के बीच में फ्यूजन होगा, या तो एंथर और फिलामेंट दोनों के बीच में फ्यूजन होगा, है ना, होगा। तो ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, एंथर, एंथर क्या हो रहा है, फ्यूज हो रहा है, ठीक है। एंथर क्या हो रहा है, फ्यूज हो रहा है, लेकिन फिलामेंट कैसा है, फिलामेंट कैसा है, वो फ्री है, फ्री है ना। तो ऐसे वाले केस को हम क्या कहेंगे, सिनजेनेसिस कहेंगे, ठीक है। ऐसे वाले केस को जहाँ पे एंथर और फिला, एंथर जो है, एंथर और एंथर, एंथर एंथर क्या होंगे, फ्यूज होंगे, तब हम उस केस को क्या कहेंगे, सिनर्जेसिस कहेंगे, ठीक है, सिनर्जिसिस कहेंगे। और जब एंथर और फिलामेंट दोनों फ्यूज होंगे तब हम उसे सिन एंड्रस कहेंगे। सिन का मतलब तो फ्यूजन होता है, एंड्रस का मतलब क्या होता है बताओ, एंड्रोशियम से आया है एंड्रस, है ना, है ना। तो ये जो है ये पूरा स्टेमिन के बारे में है। फिर से एक बार बताऊं क्या, समरी अप करते हैं। स्टेमिन जो है वो फ्री भी हो सकता है, फ्यूज भी हो सकता है। फ्री मतलब पॉली, एंड्रस स्टेमिन है ना, एंड्रोशियम मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है स्टेमिन, तो पॉलीएंड्रस, जब स्टेमिन फ्री होगा तो हम पॉलीएंड्रस बोलेंगे। जब स्टेमिन फ्यूज होगा तब हम उसे क्या कहेंगे बताओ, तब हम उसे उसका अलग-अलग टाइप्स का होता है, ठीक है। यहाँ बुक में गेमो सेपल, गेमो एंड्रोशियम ऐसा कुछ दिया नहीं है तो इसलिए यूज नहीं करना है, है ना। स्टेमिन फ्यूज, क्योंकि हमने क्या है फ्यूज से हमने पहले भी देखा है कि गेमो, लेकिन यहाँ पे कोई बुक में वैसा कुछ दिया नहीं है, बस ये दिया हुआ है क्या है स्टेमिन फ्यूज, मतलब ये दो टाइप से फ्यूज हो सकते हैं, या तो वो अलग-अलग बिटवीन रोल में फ्यूज हो सकते हैं, बिटवीन रोल में फ्यूज होंगे तो दो टाइप से हैं, क्या क्या, इपीपेटलस, दूसरा इपीफाइलस। जब स्टेमिन पेरियंथ से जुड़ेगा तो हम क्या कहेंगे, इपीफाइलस कंडीशन होगी, इपीफाइलस प्रॉपर्टी शो करेगा। मतलब जितने भी लिलिएसी फैमिली वाले हैं सब क्या कंडीशन शो कर रहे हैं, इपीफाइलस शो कर रहे हैं, ठीक है।
और जब पेटल्स और स्टेमिन के बीच में फ्यूजन होता है तब हम उसे इपीपेटलस कहते हैं और जितने भी सोलेनेसिई के मेंबर्स हैं सारे लोग इपीपेटलस शो करेंगे। ठीक, अब क्या है, स्टेमिन फ्यूज हो सकता है within whorl, whorl same whorl के बीच में, ठीक है। तो stamen fuse with stamen, stamen fuse with stamen, लेकिन दो टाइप से, क्या क्या, या तो वो एंथर एंथर का फ्यूजन होगा, फिलामेंट का नहीं होगा, ठीक। ऐसे वाले केस को हम सिनर्जिसिस कहते हैं। या तो क्या होगा, एंथर एंथर और फिलामेंट फिलामेंट दोनों फ्यूज होंगे और ऐसे वाले केस को हम सिन एंड्रस कहते हैं, ठीक है, सिन एंड्रस कहते हैं। इसमें जो है, इसमें जो है विद इन रोल में तीसरा टाइप है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और यहाँ पे जगह नहीं हो रही है, इसलिए मैं नेक्स्ट पेज में शो कर रही हूँ, ठीक है। ये ही एनसीईआरटी में दिया हुआ है तीसरा चीज़, ठीक, इसका नाम है डेल्फस करके। तो इस चीज़ को समझना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ध्यान से देखिए। देखिए अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ मैंने बताया था ना पहले, उसी चीज़ को हम यहाँ लिख दिए हैं, नहीं तो कंफ्यूजन भी होता है कुछ बच्चों को, इसलिए देखो यहाँ पे स्टेमिन जो है वो उसके एंथर जो है अगर वो with in whorl stamen stamen के साथ फ्यूज कर रहा है वो तीन टाइप से फ्यूज कर सकता है, या तो एंथर एंथर होगा, या एंथर एंथर फिलामेंट फिलामेंट दोनों होगा, या तो फिर फिलामेंट फिलामेंट होगा। तो जब एंथर एंथर होगा, एंथर एंथर, तो हम उस केस को क्या कहेंगे, सिनर सिन जैसे जेनेसिस कहेंगे, सिन जेनेसिस कहेंगे। सिन मतलब फ्यूजन, जेनेसिस मतलब यहाँ पे जो फ्यूजन हो रहा है एंथर एंथर के बीच में। सिन एंड्रस कब कहेंगे, जब एंथर और फिलामेंट दोनों फ्यूज होंगे तो। और जब डेल्फस किसे कहेंगे, डेल्फस जो है जब फिलामेंट सिर्फ फ्यूज होगा तब डेल्फस कहेंगे। और हमारी बुक में भी आप देखोगे तो मोनोडेल्फस, डाइडेल्फस और पॉलीडेल्फस करके दिया हुआ है, वो हम यहीं से सीखेंगे, यहीं से देखेंगे, इसीलिए इसको ध्यान से देखिएगा। देखो क्या होता है, ये हमारा क्या है, थैलेमस है, ठीक है, ये हमारा थैलेमस है और ये हमारा क्या है, बल्क में है ना, बल्क में क्या है, स्टेमिन जो है वो ग्रुप में, ढेर सारे ग्रुप में जब उस रोल पे सिंगल रोल बना लेते हैं, सिंगल रोल पे जब ढेर सारे स्टेमिन जो है वो ग्रोथ करते हैं तब हम उसे क्या कहते हैं, मोनोडेल्फस कहते हैं, ठीक है, मोनोडेल्फस कहते हैं। और मोनोडेल्फस, इसका ना डेफिनेशन नहीं आएगा कि मोनोडेल्फस क्या है, ठीक, इसका मोनोडेल्फस, डाइडेल्फस, पॉलीडेल्फस का सिर्फ एग्जाम्पल आएगा। तो अब हम एग्जाम्पल देखने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए तो पहला हमारा क्या हो जा रहा है, मोनोडेल्फस। देखो डेल्फस कहाँ से आया वर्ड, फिलामेंट फ्यूज होगा, मतलब अगर फिलामेंट जो है सिर्फ फिलामेंट, एक फिलामेंट डिफ्यूज हो रहा है एक पूरे आ, क्या बोलना चाहिए उसको, सिंगल रोल में एक फिलामेंट डिफ्यूज फ्यूज हो रहा है, तब हम उसे क्या कहेंगे, मोनोडेल्फस कहेंगे, है ना।
मोनोडेल्फस कहेंगे। और उसका एग्जाम्पल क्या है हमारा? चाइना रोज में आप देख सकते हो। चाइना रोज बताओ कौन से फैमिली की है? फैमिली कौन सा है चाइना रोज का? नहीं बताओगे? ठीक है, मत बताओ, देख लेना, मैंने फैमिली वाला वीडियो बनाया है, उसमें जाके देखना कि चाइना रोज कौन से फैमिली की है, ठीक है। डाइडेल्फस का एग्जाम्पल क्या है बताओ? पी है, पी है ना, पी मतलब मटर। मटर कौन से फैमिली की है बताओ? फैबेसिया। ये मैं बता दे रही हूँ क्योंकि ये सबको याद है, मुझे पता है। थर्ड क्या है बताओ? पॉली, पॉली बताओ क्या होगा? पॉली डेल्फस होगा ना, डेल्फस तो है सब में, तो पॉलीडेल्फस है ना, पॉलीडेल्फस। और इसका एग्जाम्पल क्या होगा? सिट्रस। सिट्रस बताओ क्या होता है? सिट्रस खट्टा खट्टा, नींबू, संतरा, ये सब आएगा ना सिट्रस में, ठीक। तो ये है एग्जाम्पल। एग्जाम में एग्जाम्पल सही आता है, चाहे neet हो चाहे एग्जाम स्कूल वाला हो, ठीक है। समझ में आ गया ना क्या बिटवीन रोल्स में या विद इन रोल्स में है? बिटवीन रोल्स में दो, इपीपेटलस और एपीफाइलस। इपीफाइलस कब होगा? जब स्टेमिन पेरियन से जुड़ेगा तो इपीफाइलस। इपीपेटलस कब होगा? जब स्टेमिन पेटल से ज्वाइन होगा, तब हम क्या कहेंगे? इपीपेटलस कहेंगे। और जब स्टेमिन जो है वो फ्यूज होता है, लेकिन फ्यूज भी कैसे होगा? विद इन द रोल, मतलब स्टेमिन स्टेमिन के साथ ही फ्यूज हो रहा है, लेकिन अलग अलग टाइप से हो रहा है, वेरिंग डिग्री में हो रहा है। तो एंथर एंथर होगा तो सिंजेनेसिस, मतलब फिलामेंट फ्यूज नहीं हो रहा है, फ्री है यहाँ पे, या तो एंथर एंथर या तो फिलामेंट। फिलामेंट को डेल्फस, डेल्फस में तीन आए, मोनो, डाई और पॉली। मोनो में चाइना रोज, डाई में पी और पॉलीडेल्फस में सिट्रस। यहाँ पे तो सिनेंड्रस, ठीक। इतना तो पूरा क्लियर होगा, मुझे पता है। तो हम समरी देखें क्या? अभी तो बहुत ज़्यादा पढ़ लिया इसमें, ठीक है। मैंने सोचा था कि दोनों टॉपिक इसी में, इसी वीडियो लेक्चर में करूंगी, पर ये तो लंबा हो गया। तो क्या होगा, समरी अगर देखेंगे हम लोग तो क्या है जो इम्पोर्टेंट पार्ट है, पहला कि स्टेमिनोड क्या होता है, ठीक है। स्टेमिनोड क्या होता है बताओ तो। स्टेमिनोड अभी तो देखा था ना, क्या होता है बताओ? स्टेमिनोड, स्टेमिनेट किसे कहते हैं? बंद पुंकेश्वर जनन करने में असमर्थ होते हैं, है ना, वही है। क्या है? स्टेराइल स्टेमिन। स्टेराइल स्टेमिन का क्या मतलब है? ये जनन करने में असमर्थ होते हैं, है ना, रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्शन में नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉलन ग्रेन्स एब्सेंट होती हैं, पॉलन ग्रेन्स एब्सेंट होती हैं। और उसके बाद हमने क्या देखा, देखो मैं सिर्फ टॉपिक टॉपिक बता रही हूँ जो इम्पोर्टेंट है। इपीपेटलस, इपीपेटलस क्या क्या हो रहा था? एक पेटल और स्टेमिन फ्यूज हो रहा था, तो ये क्या है? बिटवीन रोल, कब का है ना, फ्यूजन का, स्टेमिन फ्यूज में हमने पढ़ा था कि बिटवीन रोल में क्या होता है, इपीपेटलस होता है कंडीशन को। और उसके बाद हमने देखा था इपीफाइलस भी देखा था। इपीफाइलस में क्या आ रहा था? इपीफाइलस में जो है वो लिलिएसी फैमिली वाले लोग शो कर रहे थे, पेरियन से जुड़ा था। अच्छा, इपीपेटलस का तो एग्जाम्पल देखे नहीं, एग्जाम्पल क्या था? सोलेनेसी था ना, सोलेनेसी फैमिली था, ठीक ठीक, स्पेलिंग देख लेना हिसाब से, चलो मैं ही सुधार देती हूँ। यहाँ पे क्या है, सोलेनेसी, सोलेनेसी फैमिली है ना। अब देखो हमने क्या पढ़ा, मोनोडेल्फस कब स्टेमिन स्टेमिन के साथ फ्यूज होगा, तीसरा भाग है ना, स्टेमिन मतलब फिलामेंट फ्यूज हो रहा है सिर्फ डेल्फस, तो क्या होगा, मोनोडेल्फस, डाइडेल्फस और पॉलीडेल्फस। मोनोडेल्फस में एग्जाम्पल क्या देखा हमने, चाइना रोज देखा ना, चाइना रोज, इसका आप लोगों को देखना है कि चाइना रोज कौन से फैमिली से बिलोंग करता है। और डेल्फस, डाइडेल्फस का क्या है, पी है। और पॉलीडेल्फस का एग्जाम्पल बताओ, सिट्रस है, है ना, सिट्रस है। इसमें एक पॉइंट छूटा है, ध्यान से देख लो, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट मार लो, जैसा भी है। अब इसमें सिर्फ एक पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मिटा दे रही हूँ, मिटा रही हूँ, देखो क्या है, एक पॉइंट कौन सा है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कि unequal stamen, unequal, unequal stamen जो है वो उसमें एग्जाम्पल किसका है बताओ, एग्जाम्पल जो है वो साल्विया है और दूसरा मस्टर्ड है, है ना। मस्टर्ड क्या, इक्वल स्टेमिन क्या होता है बताओ तो, अनइक्वल स्टेमिन क्या होता है? अनइक्वल स्टेमिन क्या होता है, जब फिलामेंट में, भाई स्टेमिन तो एक होता नहीं है, मतलब एंड्रोशियम में क्या एक ही स्टेमिन होता है, नहीं, ढेर सारे स्टेमिन होते हैं तब जाके एंड्रोशियम बनता है। एंड्रोशियम तो वो रोल को बोलते हैं। तो जब स्टेमिन में क्या होगा कि एंथर का, किसी एंथर के फिलामेंट का जो स्टेमिन में जो फिलामेंट है, एक ये स्टेमिन है, एक ये स्टेमिन है, जिसमें ये एंथर, ये फिलामेंट, ये एंथर, ये फिलामेंट, ठीक, ये दोनों में क्या है तो बराबर है, तो ये क्या अनइक्वल स्टेमिन होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, है ना। स्टेमिन का क्या होता है कि किसी किसी में अनइक्वल स्टेमिन का मतलब ये होता है कि एक स्टेमिन में उसका फिलामेंट का लेंथ जो है वो क्या होता है, वेरी करता है, ठीक। इसमें देखो ये वाले स्टेमिन में इसका फिलामेंट बड़ा है, इस स्टेमिन, ये भी तो स्टेमिन ही है लेकिन फिलामेंट क्या है, छोटा है, ठीक है। तो स्टेमिन में मतलब अनइक्वल स्टेमिन हम कुछ किसे कहेंगे, जब किसी स्टेमिन में फिलामेंट के लेंथ में अंतर आएगा तब हम उसे अनइक्वल स्टेमिन कहेंगे। और ये कैसे कौन कौन से पौधों में होते हैं, तो मस्टर्ड में मतलब जितने भी सोलेनेसी मेंबर मेंबर हैं वो सारे लोग क्या दिखाएंगे, अनइक्वल स्टेमिन दिखाएंगे। और example saliva, sorry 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 salvia, ठीक है। Thank you so much.